नमस्ते दोस्तों, कैसे आप लोग? ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ2ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀⁱᴍᴩᴠᴏʀᴛ2ᴍᴀɴᴏᴊᴄᴏᴍɪᴄꜱ जो है फर्स्ट पार्ट मैंने अपलोड किया था, अभी उसको आपको रिकैप करा देता हूँ। और इसके बाद की जो स्टोरी पार्ट वन के बाद मैं पार्ट टू डालना चाहता हूँ आपके सामने। उम्मीद है कि आपको ये भी बहुत अच्छी लगेगी। तो कहानी बड़ी इसकी इंटरेस्टिंग है, ᴍᴀɴᴏᴊ ᴄᴏᴍɪᴄꜱ से स्टार्ट होती है। ये जो रहती हैं ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ, दामोदर दास को उल्टा लटकाए रहती हैं और प्रतिशोध प्रतिशोध प्रतिशोध। आते हैं सेकंड पेज पे। सेकंड पेज पे ये सब सीन रहता है। लेडी किलर बहुत ज़्यादा मर्डर करती रहती है शहर में, तो ʀᴀᴍ ʀᴀʜɪᴍ को चिंता होनी लाजमी हो जाती है। <clears throat> उसके बाद से दिखाता है एक सीन में आपको श्वेता रहती है, जो वंडर गर्ल से नाम से विख्यात रहती है ᴍᴀɴᴏᴊ ᴄᴏᴍɪᴄꜱ में। कमिश्नर देशपांडे के सामने ʀᴀᴍ ʀᴀʜɪᴍ से कमिश्नर देशपांडे शहर की चिंता को व्यक्त करते हैं। साथ ही साथ ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ पर भी लगाम लगाने को कहते हैं। उधर ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ जो है कि एक पेंटिंग को खोज की खोजने के तलाश में लगती है। वो पेंटिंग को खोजने के इसलिए तलाश में लगती है ताकि वो एक ग्रेविटी वॉच तक पहुंच सके। ग्रेविटी वॉच के बारे में आपको बता दूं दोस्तों, वह एक प्रोफेसर का ज़बरदस्त आविष्कार रहता है ग्रेविटी वॉच। तो हंटरमैन चल पड़ता है। हंटरमैन के बारे में एक और कॉमिक्स में आपको जल्दी अपलोड कर दूंगा हंटरमैन कॉमिक्स। वैसे हंटरमैन की शॉर्ट वीडियो मेरे पास होगी तो लगभग लगभग उसमें मैंने सारी स्टोरी बताई हुई है, बस वो वॉइस मोड में नहीं है, वो इंट्रो मोड में है। हंटरमैन म्यूजियम में आता है और चोरी करके उसको लेके चला जाता है वो पेंटिंग को। तभी लेडी किलर आ जाती है वहाँ पे और उन दोनों में ज़बरदस्त भिड़ंत शुरू हो जाती है। लेडी किलर उसे कहती है कि ये पेंटिंग तुझे उस वहीं पे लगानी होगी जहाँ से तू उसे उखाड़ लगा है। यह लेडी किलर का आदेश है। इस पे लड़ाई झगड़ा दोनों में स्टार्ट हो जाता है। इन दोनों के लड़ाइयों के बीच में ʀᴀᴍ ʀᴀʜɪᴍ आ जाते हैं। बड़ी ज़बरदस्त फाइट होती है, आप भी कुछ सीन्स को देखें। ʀᴀᴍ ʀᴀʜɪᴍ आ जाते हैं, फिर उसके बाद से हंटरमैन भी रिटेलिएट करता है। रिटेलिएशन में हंटरमैन जो है कि भाग निकलता है। श्वेता आ जाती है बीच में, वो उनकी तरफ फायरिंग कर देता है ʀᴀᴍ ʀᴀʜɪᴍ की तरफ।
यहाँ से इस स्टोरी को पूरे वॉइस मोड में डालता हूँ मैं। इसी पर रहस्य को और गहराता प्रकाश पुंज फिर अदृश्य हो गया। आंखों में आश्चर्य लिए लेडी किलर की ओर पलटे राम रहीम। यदि तुम हमारी अज्ञात मददगार नहीं हो तो कौन हो तुम? क्यों बचाए थे तुमने हमारे प्राण? क्योंकि तुम भी मेरी तरह देशभक्त हो और एक देशभक्त कभी दूसरे देशभक्त को मरता हुआ नहीं देख सकता। देश के गणमान्य व्यक्तियों की हत्या को देशभक्ति कहती हो तुम? हाँ, देशभक्ति है यह। उन भ्रष्टाचारी नेताओं की हत्या सबसे बड़ा पुण्य है मेरी निगाह में। और भगवान न करे कहीं मेरी तरह तुम्हारे परिवार पर भी उन कमीनों का कहर टूटा होता तो आज मेरी जगह तुम उनकी हत्या कर रहे होते। सच्चाई देखने में कुछ और, हकीकत में कुछ और होती है राम। एक अबला स्त्री द्वारा खून की होली खेले जाने का कारण जानना चाहते हो तो जाओ उन सफ़ेद पोशों की ज़िंदगी में झांको, वहाँ तुम्हें मुझ जैसी अनेकों लेडी किलर मिलेंगी। गुड बाय राम, जल्दी तुमसे फिर मुलाकात होगी। चली गई लेडी किलर, पीछे छोड़ गई स्तब्ध खड़े राम रहीम को। लेडी किलर कितनी बड़ी बात कह गई राम भैया। हाँ रहीम, अब मैं पता लगा कर के रहूँगा कि उसकी बातों में कितनी सच्चाई है। कुछ पलों बाद मोटर बाइक पर सवार उड़े जा रहे थे राम रहीम। लेडी किलर की हकीकत तक पहुंचने के लिए हमें दामोदर राय, जीवन दास और एटम प्रसाद के जीवन में झांकना होगा। इस बात के बेखबर थे कि वह उनका अज्ञात मददगार भी उनके साथ है। खेल खतरनाक होता जा रहा है। हल पर अपने भाइयों के साथ रहना होगा मुझे। राजनगर से बहुत दूर हिमालय की घाटियों में बसी यह पुरानी सी इमारत, ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ, ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ। इसी इमारत के गर्भ में बसी है यह आश्चर्यजनक दुनिया। मुझे क्षमा कर दीजिए ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ, मैं असफल रही। हंटरमैन पेंटिंग चुरा ले जाने में
एकरा के कस के दाबो त।
असफल हो गया। क्षमा कीजिए ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ, मुझे, मैं असफल रही। हंटरमैन पेंटिंग चुरा ले जाने में सफल हो गया। पगली असफलता पर तो इतना अफसोस कर रही है और अपने जख्मी हाथ की कतई चिंता नहीं तुझे। देख कितना लहू बह गया है तेरा। लेडी किलर का लहूलुहान हाथ थामते मोती टपक पड़ रहे थे ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ के हाथों से, आंखों से। अपना ख्याल रखा करो लेडी किलर, हम तुम्हारे जिस्म की खून की एक बूंद भी टपकती नहीं देख सकते। तुम हमारा सब कुछ हो। हमें इतना सम्मान मत दो ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ, बसंती ही बना रहने दो हमें। बीते दिनों को याद मत करो लेडी किलर, उसे एक भयानक स्वप्न समझकर भूल जाओ। दर्द छलक उठा लेडी किलर की आंखों में। कैसे भूल जाऊं वो क्षण जो आज भी मेरे दिमाग पर हथौड़े सी चोट करते हैं। कैसे भूल जाऊं जीवन दास को जो काले नाग की तरह मेरे पति को डस गया।
जीवनदास आयरन मिल, जहां हर पल बढ़ती जा रही थी मजदूरों की उत्तेजना। जीवनदास मुर्दाबाद, जीवनदास मुर्दाबाद, हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो। नारों से आकाश थर्राए दे रहे थे मजदूर। मजदूरों की आवाज़ जीवनदास के कानों तक अवश्य पहुंची थी। सर, मजदूरों को आपके खिलाफ भड़काया है किसना ने, वही नेता बना फिर रहा है मजदूरों का। बुलाओ उसे। कुछ समय बाद किसना जीवनदास के सामने खड़ा था। प्रणाम सेठ जी, प्रणाम। लाखन, ब्रीफकेस किसना को दे दो। जो हुक्म मालिक। ब्रीफकेस में भरे नोट देखकर चौंक पड़ा था किसना। यह सब क्या है सेठ जी? तुम्हारी कीमत कल से यह हड़ताल खत्म हो जानी चाहिए। सेठ जीवनदास की बात सुनकर भभक उठा किसना। माफ़ कीजिए सेठ जी, आपने गलत दरवाज़ा खटखटाया है। दौलत मुझे खरीद नहीं सकती, पर बिक जाएगा, मर जाएगा किसना, पर अपना ज़मीर नहीं बेचेगा। आपको मजदूरों का हक देना ही पड़ेगा। नमस्ते। जीवनदास के अरमानों पर पानी फेरता बाहर निकल गया था किसना। अब तुझे ठिकाने लगाना ही पड़ेगा कमीने। सारी बात जानकर भड़क उठी थी किसना की पत्नी बसंती। क्यों अपनी जान गंवाने पर तुले हो तुम? मजदूरों के समय एक भी मजदूर तुम्हारा साथ नहीं देगा। मुसीबत के समय एक भी मजदूर तुम्हारा साथ नहीं देगा। नहीं बसंती, मुझे अपने मजदूर भाइयों पर पूरा भरोसा है। इसी पल टूट कर जा गिरा झोपड़ी का दरवाज़ा। भड़ाक, भून कर दो, रख दो साले को। मौत को जी भर कर भी तो न देख पाया था किसना। आग भर दी थी उसके जिस्म में शैतानों ने। आ, नहीं, अरे टे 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 टर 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 टर। पागलों सी बस्ती में दौड़ती चली गई बसंती। पकड़ो पकड़ो, हत्यारे भाग रहे हैं, उन्होंने किसना को मार डाला। कायरो बाहर निकलो, मर गए सब के सब, लहू पानी बन के बह गया है तुम्हारा। सुबक सुबक चीखती रही बसंती, लेकिन कोई बाहर नहीं आया, मानो सभी बहरे हो गए थे। श्मशान घाट पर कृष्णा की चिता के साथ साथ जल रहा था बसंती का दिल। मैं चुप नहीं बैठूंगी, जीवनदास को भयानक मौत दूंगी मैं, और इस काम में तुम्हारा साथ देंगे हम। बसंती का दिमाग जैसे अंतरिक्ष में तैर रहा था, क्योंकि वहाँ ᴍᴀᴅᴀᴍɪɴᴅɪᴀ आ चुकी थी। हम हैं ᴍᴀᴅᴀᴍɪɴᴅɪᴀ। जीवनदास जैसे शैतानों को मौत देने के लिए हम तुम्हें एक नया रूप देंगे, लेडी किलर का रूप। अतीत के भंवर से निकलकर वर्तमान के धरातल में लौट आई लेडी किलर, और इस तरह सीधी सादी बसंती को लेडी किलर बना दिया आपने। आपकी वजह से अपने सुहाग का बदला ले पाई हूँ मैं। हाँ लेडी किलर, तुम्हारे पति को मारने वाला जीवनदास तुम्हारे हाथों मारा जा चुका है, लेकिन अभी हमारे दुश्मन जिंदा हैं। बस एक बार उनका पता लग जाए, फिर हम अपने हाथों से मौत देंगे उन्हें। उनका भी जल्दी ही पता लग जाएगा। हंटरमैन से लड़ाई के दौरान मैंने जो ट्रांसमीटर उसके शरीर से चिपकाया था ᴍᴀᴅᴀᴍɪɴᴅɪᴀ, वह हमें उसके अड्डे तक पहुंचा देगा।
सैकड़ों फीट ऊंचाई से गिरते इस झरने के पीछे हंटार का हेडक्वार्टर। हम तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे थे हंटरमैन, हमारा काम हुआ? Yes boss. हंटार, जिसे जुर्म की दुनिया कहती है, धरती का यमराज, जो खुद एक जीती जागती मौत है। ये रही पेंटिंग। शाबाश हंटरमैन, यही पेंटिंग चाहिए थी हमें। यही पेंटिंग पहुंचाएगी हमें वहाँ जहाँ रखी है ग्रेविटी वॉच। लेकिन लेडी किलर के बीच में आने से हमारे लिए खतरा बढ़ गया है महान हंटर। ठीक कहा तुमने हंटरमैन, हमें लगता है कि लेडी किलर भी पेंटिंग के रहस्य से परिचित है और यदि ऐसा है तो वह हमारे लिए सचमुच खतरा बन सकती है, और इसलिए हमने फैसला किया है तुम यहीं रुकोगे ताकि ज़रूरत पड़ने पर लेडी किलर को हमारे रास्ते की बाधा बनने से रोक पाओ। बाकी हम सब इस मिशन पर हमारे साथ जाएंगे। Yes boss. चल पड़ा हंटर गैंड। हा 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 हा। आ रहा हूँ मैं चणक, तेरी वर्षों की अथक मेहनत ग्रेविटी वॉच पर होगा मेरा अधिकार। किंतु मंजिल तक पहुंचना इतना आसान न था। ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ, रहस्यों की मलिका। वह अपनी गुफा से बाहर निकल आया लेडी किलर। आज हमारे सामने दुश्मन हमारे सामने अब चुन चुन करके मारेंगे हम सबको। खुशी की अधिकता से थरथरा रही थी ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ की आवाज़। तुम हमेशा मेरे बारे में जानना चाहती थी ना लेडी किलर, हम कौन हैं, कहाँ से आए हैं। आज तुम्हें हम सब कुछ बताएंगे, सुनो। ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ का जो रूप तुम आज देख रही हो ऐसा नहीं था। ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ एक सुनहरा सपना था मेरा, उसका जीवन, जिसमें एक प्यारा सा बेटा और एक देखता समान पति था। अपने छोटे से परिवार के साथ बेहद सुखी थी मैं। <clears throat> मेरा बेटा सूरज बॉक्सिंग का नेशनल चैंपियन था। मेरे पति आईएनआरआई के डायरेक्टर थे। INRI Indian Nuclear Research Institute. लेकिन कहर की रात मानो आसमान फट पड़ने वाला था। न जाने क्यों मेरा मन किसी अज्ञात आशंका से कांप रहा था। उफ, अभी तक संजय बॉक्सिंग क्लब से नहीं लौटा, अमर भी यहाँ नहीं है। उसी पल उछल पड़ी मैं अपने बेटे संजय की आवाज़ पुकार सुनकर। माँ माँ दरवाज़ा खोलो। धाएं धाएं, उफ, गोली की आवाज़। दरवाज़ा खुलते ही मेरे कदमों में गिर पड़ा था संजय, खून से लथपथ, मछली की भांति तड़पता। संजय संजय, तेरे किसने तेरे मासूम दिल में बारूद भर दिया ला बेटे? माँ माँ माँ। दामोदर राय इस देश का बहुत बड़ा दुश्मन है। खेल मंत्री की आड़ में वह देश के भावी खिलाड़ियों को नशे के गहरे दलदल में डुबा रहा है। मैंने आज स्वयं अपनी हाथों से उसका आंखों से उसका शैतानी चेहरा देखा है।
बहुत पीड़ा हो रही है माँ। बेटे, क्यों अपनी माँ को तड़पाता है रे, तू ठीक हो जाएगा, हाँ तू ठीक हो जाएगा। वादा कर माँ, वादा कर। दामोदर राय का कच्चा चिट्ठा सारी दुनिया के सामने तू खोलेगी माँ माँ। संजय। मैं पगलाई सी कभी अपने बेटे की लाश तो कभी आसमान में कड़कती बिजली को देख रही थी। हे विधाता, मेरी छाती फट क्यों नहीं जाती, ये आसमान मुझ पर टूट क्यों नहीं पड़ता? क्या करूं, कहाँ जाऊं? हाँ, अमर को फ़ोन करती हूँ। इससे पहले कि फ़ोन पर झपट पड़ती मैं, हड़बड़ाया सा अंदर आया अमर। भारती, भारती, जल्दी चलो भारती। अमर, हमारा संजय, हमारा लाल, बहु who who who. चीख पड़ा अमर। क्या हुआ संजय को? मार डाला, मर गया हमारा लाडला, मार डाला उसे कसाईयों ने। भारती, संजय की लाश लिए हम इतनी दूर, जितनी दूर हो सके उतनी दूर निकल पड़ते हैं। मैं रास्ते में सब तुम्हें बता दूंगा। मेरी जान को यहाँ खतरा है भारती। मेरी फटी आंखें ताकती रह गई अमर का चेहरा। नागिन सी बलखाई सड़क पर दौड़ती चली गई वह कार। भारती, मैंने अपनी न्यूक्लियर रिसर्च की जो रिपोर्ट तैयार की है उसे एटम प्रसाद किसी दुश्मन देश को बेचकर करोड़ों रुपए कमाना चाहता है और इस पाप में वह मुझे भी अपना भागीदार बना रहा है। वही एटम प्रसाद जो हमारे परमाणु ऊर्जा आयोग के मंत्री हैं? हाँ, वही कमीना एटम प्रसाद। अपने वतन के लिए खून का एक एक कतरा बहा सकता हूँ मैं, लेकिन बिक नहीं सकता। मैंने वो सारी रिपोर्ट गृह मंत्रालय को भेज दी है। इसी पल मेरी आंखों में उभरी दहशत। अमर! क्या हुआ भारती? इसी पल कहीं दूर से चली एक गोली चिथड़े चिथड़े उड़ा गई कार का टायर। सेकंड के हजारवें हिस्से से मैं कार से कूदी मैं। आह अमर जल्दी। किंतु अमर इतना भाग्यशाली कहाँ था। शराबी की भांति लहराती कार जा टकराई चट्टान से। बड़ाम! अमर! एक ही पल में सब कुछ तबाह हो चुका था। जाने किस चट्टान का बना था मेरा दिल, जो अपने बेटे व पति की मौत के बाद भी नहीं फटा था। कैसी अभागिन थी मैं जो अपनों की चिता को अग्नि भी नहीं दे पाई। विधाता ने उन्हें चिता में जलाने का हक भी छीन लिया था मुझसे, क्योंकि वे कार एक्सीडेंट में बुरी तरह जल चुके थे। काश हत्यारों की गोली मेरा सीना भी छलनी कर डालती। इसी पल भूत की तरह प्रकट हुए हत्यारे। न्यूक्लियर रिसर्च की वो रिपोर्ट कहाँ है जो तेरे पति ने तैयार की है? कौन हो तुम? एटम प्रसाद। मानो एक बम सा मेरे मस्तिष्क में फटा था। हत्यारे, भारत माँ की छाती पर रेंगने वाला गंदा कीड़ा है तू। डायलॉग बंद कर और सीधी तरह बता रिपोर्ट कहाँ है?
कुछ जवाब देने की बजाय समुंदर की तरफ भागती चली गई मैं। एटम प्रसाद बदला लेने अवश्य आऊँगी मैं। तब तुझे मरियम की ममता नहीं, माँ दुर्गा की शक्ति देखने को मिलेगी। पकड़ो उसे। इसी पल इससे पहले लगा कि हत्यारे हरकत में आते, समुंदर में छलांग लगा दी थी मैं। छपाक। सागर की प्रचंड लहरों में खो गया था मेरा जिस्म। लौट चलो। इस भयानक समुद्री तूफान में अब उसके जिंदा बचने की कोई आशा नहीं है। लेकिन विधाता को शायद कुछ और ही मंजूर था। मौत भी जैसे मुझसे रूठ गई थी। एक अनोखे कक्ष में खुली थी मैंने अपनी आंखें। आह, कहाँ हूँ मैं? Thank God, पूरे पंद्रह दिन बाद बेहोशी टूटी है तुम्हारी। सागर के किनारे बेहोश पड़ी मिली थी तुम मुझे। कौन हो तुम बेटी? मेरी सारी कहानी सुनकर वह बोले, इन आंसुओं का जहर समझकर पी जा बेटी। यही आंसू जब लावा बनकर बाहर निकलेंगे तो ख़त्म हो जाएगा आतताइयों का साम्राज्य। जुर्म से लड़ने के लिए तुझे एक नया रूप धारण करना होगा। प्रोफेसर चणक के बटन पुश करते ही दराज से निकली एक पोशाक। ले पहन ले इसे बेटी और बन जा ᴍᴀᴅᴀᴍɪɴᴅɪᴀ। कुछ ही पलों में मेरी दुनिया ही बदल चुकी थी। मेरे लिए आप भगवान हैं, भगवान से भी बढ़कर है प्रोफेसर चणक। आओ बेटी आओ, मैं तुम्हें अपने कुछ आविष्कार दिखाता हूँ। यह है एरो स्कूटर, सड़क की बजाय हवा में चलता है। वंडरफुल। यह है लेसर बूम गन, इससे निकली लेसर बूमरिंग्स चट्टान तक को काट सकती है। मार्वलस। अब मैं तुम्हें मिलवाता हूँ अपने विश्वसनीय सेवक से, जो मेरे आदेश पर अपना सिर भी काट कर दे सकता है। लीवर दबाने के साथ ही दो हिस्सों में बटा था दरवाज़ा। अगले पल सामने खड़ा नजर आया साक्षात हरक्यूलिस का बाप। आज्ञा दे सर। किल्लौरा। किल्लौरा, यह ᴍᴀᴅᴀᴍɪɴᴅɪᴀ है। आज से इसे हर प्रकार की फाइटिंग तकनीक सिखानी है तुम्हें। और इस प्रकार किल्लौरा ने मुझे हर प्रकार की युद्ध विद्या में पारंगत करना शुरू कर दिया। या गुड, बहुत जल्दी सीख रही हैं आप। मुझ में एक अजीब सी शक्ति का संचार होता जा रहा था। जैसे जैसे मेरे जीवन की भी, जैसे लगा मेरे जीवन का भी कुछ महत्व है। ये फायर रिंग्स मुझे नहीं रोक सकते अब। मुझे लगा कि अब मैं अपने दुश्मनों को बहुत बुरी मौत दे सकती हूँ। किल्लौरा के अथक मेहनत व मेरे सीने में सुलगती ज्वाला ने मुझे भारती से ᴍᴀᴅᴀᴍɪɴᴅɪᴀ बना डाला। गुड, अब आप बड़े बड़े सुरमाओं को नाके चने चबवा सकती हैं। इसका श्रेय तुम्हें ही जाता है किल्लोरा। उगते सूरज के साथ मेरा भी नया जीवन शुरू हो गया था। जैसे एक भयानक अंधेरी रात्रि के बाद जीवन का नया उजाला देखा था मैंने। अमर, आज तुम जिंदा होते तो देखते तुम्हारी भारती क्या से क्या बन गई। छोड़ूंगे नहीं तुम्हारे हत्यारों को।
अपने दुश्मनों से बदला लेना शुरू कर पाती, उससे पहले एक तूफान आया मेरे जीवन में। भारती बेटी, मेरी जान को खतरा है, मेरे कई वर्षों की अथक मेहनत ग्रेविटी वॉच के पीछे पड़ा है। ग्रेविटी वॉच? हाँ बेटी, मैंने बनाई है एक अद्भुत ग्रेविटी वॉच जिसे अपनी कलाई पर पहनकर मनुष्य पक्षी की भांति आसमान पर उड़ सकता है और आवश्यकता पड़ने पर स्पेस सूट पहनकर ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर रॉकेट की सहायता से अंतरिक्ष में विचरण कर सकता है, जहां उसे किसी प्रकार के वायु दाब, रुधिर दाब व अन्य समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। वो ग्रेविटी वॉच अब कहाँ है? उसे मैंने पृथ्वी पर ही ऐसी जगह छुपाया है जहाँ पहुँचना मनुष्य के बूते की बात नहीं है। मैं मैं भी अपनी वैज्ञानिक शक्तियों के कारण ही वहाँ पहुँच चुका था। मैंने ग्रेविटी वॉच तक पहुँचने का एक नक्शा फ्रांस की एक मशहूर पेंटिंग व इस लॉकेट के पीछे लिख दिया है, किंतु दुश्मन का पेंटिंग में नक्शा छिपा होने की भनक लग गई है, पड़ गई है। अब वो मुझसे उस पेंटिंग के बारे में पूछ रहा है जिससे जिसमें नक्शा छिपा है, किंतु वह ग्रेविटी वॉच हमारे देश की अमानत है, मेरे जीते जी नहीं पा सकेगा वो उसे। कौन है वह? हंटार। हंटार तुम? हाँ बुड्ढे, हंटार तुझसे आखिरी बार पेंटिंग के बारे में पूछने आया है। ना कहने से पहले हजार बार सोच लेना प्रोफेसर चणक। सोचने में एक क्षण भी नहीं लगाया था प्रोफेसर चणक ने। जूम जूम, तुझे ग्रेविटी वॉच नहीं मौत मिलेगी हंटार। ओह, बचा बाल बाल इन किरणों से। अगले पल हंटार ने किया अनोखा प्रहार। जुर्म की दुनिया का यमराज, जुर्म की दुनिया धरती का यमराज कहती है मुझे। आ प्रोफेसर चणक की बूढ़ी हड्डियों में आग भर दी। आ चीख पड़ा, लौट पड़ा था हंटार। ग्रेविटी वॉच पाकर ही रहूंगा, चाहे मुझे फ्रांस की तमाम पेंटिंग चुरानी पड़े। पागलों से झंझोड़ती चली गई थी मैं प्रोफेसर चणक का शरीर। अंकल आंखें खोलिए अंकल, मुझे इस तरह अकेला मत छोड़ के जाइए अंकल, मत जाइए। हू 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 हू। किंतु प्रोफेसर चणक को अब कहाँ आंखें खोलनी थी। और इस तरह मुझे ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ बनाकर हमेशा के लिए मुझसे दूर चले गए प्रोफेसर चणक। और उनकी जेब से निकला यह लॉकेट जिसमें एक नक्शा बना हुआ था। और इस प्रकार तमाम कोशिशों के बावजूद हम वह पेंटिंग हंटार के हाथों में जाने से न बचा सके। कब्रिस्तान सा सन्नाटा खींच गया था लेडी किलर के चेहरे पर। उफ, ग्रेविटी बीच पाने के लालच में जाने कहाँ तक पहुंच गया होगा हंटार।
पृथ्वी पर कहीं स्थित यह निर्जन स्थान जहाँ जीवन मानो आने से घबराता है, जहाँ कदम कदम पर बिछी है मौत। मौत के इस दलदल में कदम रख चुका था हंटार अपने हंटर गैंग के साथ। नक्शे के मुताबिक हम बिल्कुल सही जगह लक्ष्य की ओर बढ़ रहे हैं। शीघ्र मेरे हाथों में होगी ग्रेविटी वॉच। बस बस वह देखिए। तो इस कहानी का पेज और ये दृश्य अद्भुत है। वैसे भी मनोज कॉमिक्स अपने आप में मार्वलस कॉमिक्स होती थी और इसकी स्टोरी, इंकिंग और आर्ट आज भी बेमिसाल है। पता नहीं वो एक्टर्स, वो राइटर्स, वो कॉन्सेप्ट एडिटर्स कहाँ गए जो इन तरह की कॉमिक्स को बनाते थे। तो ज़्यादा जुड़ाव के लिए ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा ᴍᴀᴅᴀᴍ ᴍᴀᴅᴀᴍɪᴄꜱ, तुलसी कॉमिक्स, आक्रोश, कोप्रास्ट, इन सब कॉमिक्स, इन सब हीरोज़ की कॉमिक्स को पढ़ने के लिए कृपया आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और ज़रूर उस पर कमेंट करें। दोस्तों याद रखिए, आप इसी तरह से जुड़े रहेंगे तो मैं आपका मनोरंजन करता रहूँगा, एंटरटेनमेंट करता रहूँगा। ये मेरे चैनल पे है, इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों बड़ी मेहनत मैंने की है इस पर, इस वीडियो बनाने पे, तो आप कृपया करके ज़रूर से। तो दोस्तों बड़ी मेहनत लगी है इस वीडियो को बनाने में, अभी भी इसका एक और पार्ट मेरे को डालना है, क्योंकि ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ के नाम से बहुत ज़्यादा मेरे को कमेंट्स आ रहे थे। लोगों ने बोला कि नहीं नहीं भाई ᴍᴀᴅᴀᴍ ɪɴᴅɪᴀ का फुल वीडियो बनाइए, तो मैंने सोचा कि आज आपकी इच्छा पूरी कर देता हूँ और वीडियो बना ही देता हूँ। दोस्तों ये वीडियो रात में भी बना रहा हूँ, थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम मिल जाता है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सी वीडियो देखनी है। और हाँ, आक्रोश और कोप्रास्ट वगैरह पे भी मैंने बनाया हुआ है, जम्बू पे बहुत सारी कॉमिक्स वीडियोस बनाई हुई है, तौसी पे बनाया है, नागराज पे। अभी तौसी और सर्प सत्र जो कॉमिक्स है मैंने उसको डाला हुआ है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो यूट्यूब चैनल पर मैंने डाला हुआ है, अभी हाल की कॉमिक्स है। उसके बाद सुपर कमांडो ध्रुव वगैरह के भी कॉमिक्स। आ, मेरा एक व्हाट्सएप ग्रुप भी है, आप मुझे फेसबुक पर प्रशांत राजन के नाम से खोज सकते हो, सर्च कर सकते हो। आ, मैंने एस्ट्रोलॉजी, मेडिसिन, फूड, ये सब भी बहुत सारे वीडियो बनाए हुए हैं आपको सही मार्गदर्शन देने के लिए। सही चीज़, एक्चुअल चीज़ और अच्छी चीज़ें सभी को भाती हैं, और जो फर्जी चीज़ होती हैं, जो डुप्लीकेट और बनावटी चीज़ें होती हैं, वो किसी को नहीं कोई पसंद करता है। तो दोस्तों इसी साथ यही सब सारे कमेंट्स को करने के साथ साथ मैं आपसे अलविदा लेना चाहता हूँ। मिलते हैं आपसे एक और नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye, good bye, जय हिंद।